हेलो दोस्तो मेरा नाम है अभी जीत और आप देख रहे है टेक गईड दोस्तो यह है इन्फिनिक्स होट एट जिसको मैं लगभग 15 दिन से आसपास यूज कर चुका हूँ और आज किस वीडियो में मैं इसका डीटेल रिव्यू करने वाला हूँ ताकि आपको पता चले कि क्य आना जाओंगा जहांगा जहांपर अगर अभी से आप इंवेश्मेंट करते हैं तो फ्यूचर में आपको काफी अच्छा रिटर्न मिलेगा साधी साथ दोस्तो इस एप में आपको कोई भी कमिशन चार्ज नहीं किया जाता है और इस तरीके से आप इंवेश्मेंट कर सकते ग्रो एप को डाउनलोड करने का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जागा तो आप चेक आउट जरूर कीजेगा तो सबसे पहले अगर हम डिजाइन की बात करते हैं तो यहाँ पर जो बैक पैनल है वो पूरी तरीके से पॉली कार्बोनेट के साथ आता है तो प्राइस सेग्मेंट में हम ज्यादा कंप्लेण नहीं कर सकते हैं और इसका जो बिल्ड है दोस्तो जो फिनिस आपको मिल रहा है पीछे के तरब कलर की बात करते हैं वह काफी ज़्यादा अच्छा मिलता है दो कलर वेरियन पे आपको यह देखने को मिल जाता है जो कि आप पर आपको 20 to 9 के aspect ratio देखने को मिलता है तो यहाँ definitely smartphone का screen काफी बड़ा है लेकिन एक चीज आपने notice किया होगा कि 20 to 9 के aspect ratio होने की वज़े से smartphone थोड़ा सा tall किया गया है यहाँ पर अगर आप इसे hold करते हो आपके हाथ अगर बहुत ज़ादा बड़े भी नहीं होगे तो आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं आने वाली है तो smartphone दोस्तो अगर आपको बड़ी display के साथ चाहिए अगर आप multimedia यह सब ज़ादा देखते हैं तो 720p के display होनी की वज़ेस दोस्तो आपको maximum 720p का ही resolution देखने को मिलेगा जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं यही पर आप में से काफी लोग पूछ रहे थे कि जो इसके screen है उसमें कौन सा protection है तो इसके बारे में company ने कुछ specification तो नहीं हमें बताई है लेकिन आपको यहाँ पर मिल जाता है screen guard का protection जो कि box के अंदर मिलता है तो आप उसे लगा करके use कर सकते हैं और आपको यहाँ पर scratches यह सब देखने को नहीं मिलेगा यही पर दोस्तों गर हम battery की बात करते हैं तो 5000 image की आपको battery मिलती है और smartphone काफी बड़ा है तो इस वज़े से आपको लग सकता है कि यह heavy होगा लेकिन frankly speaking guys यह मातर 179 gram के आसपास आपको देखने को मिलता है मैंने Redmi Note 7 Pro भी यूज किया और भी अलग-अलग brand के smartphone यूज किया है लेकिन इस particular phone में 5000 image की battery की होने के बावजूद आपको जादा भारी ये देखने को नहीं मिलेगा जो कि काफी अच्छी बात है इसकी और बात करते हैं इसके battery backup की तो यहाँ पर आपको असानी से 2 दिन का backup मिल जागा तो इसके लिए आपको दिक्कत नहीं होने वाली है यहीं पर दोस्तों अगर हम security feature की बात करते हैं तो आपको मिल जाता है पीछे के तरफ dedicated fingerprint scanner और इसकी जो speed है दोस्तों आप यहाँ पर clearly देख सकते हैं काफी जादा fast है, responsive है और accurate है यहाँ पर आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होने वाली है साथी साथ अगर हम इसके front की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाता है face unlock का भी option तो अगर आप इसका use करोगे तो आप अपने face के जरीए इस phone को unlock कर सकते हैं जो की again काफी decent level का fast आपको देखने को मिल जाता है और हर तरीके के sensor दोस्तों आपको इस particular phone में दोस्तों वो low light के लिए आपको काम करता हुआ मिलेगा साथी साथ quad LED flash आपको देखने को मिलता है तो low light में आप picture निकाल सकते हैं यह है कुछ इसके samples जो कि आप देख सकते हैं तो portrait mode हो गया या फिर normal mode हो गया आप आराम से इसके through picture निकाल सकते हैं इसका detail अगर camera review आपको देखना है तो आप i button पे click करके देख लेना बट यहाँ पर अगर मैं आपको अपनो opinion बताऊं तो पीछे का camera मुझे इसका बहुत ही ज़ादा अच्छा लगा चाहे वो बात आती है dynamic range की या फिर colors की बात आती है यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी तो इस हिसाब से दोस्तों आपको पीछे का back camera काफी decent level का मिल रहा है जो की फिलाल आप देख सकते हैं फ्रेंट की बात करते हैं तो 8 megapixel का आपको selfie देखने को मिलता है साथी साथ यहाँ पर LED flash भी आपको दिया गया है जो कि LED flash का इस्तेमाल करके आप निकाल सकते हैं लेगिन एक चीज मैंने notice किया था कि अगर आप इसके portrait mode का use करके picture निकालते हैं तो जो आपको edge detection होता है वो बहुत ज़ादा अच्छा नहीं मिलता है तो इस चीज का थोड़ा सा धियान रखेगा अगर complex background रहेगा तो edge के जो detection होते हैं वो बहुत ज़ादा अच्छे आपको नहीं मिलेंगे सेट होता है तो आपको अंदाजा लग जाएगा और मुझे इसका white balance काफी ठीक लगा इस price segment के हिसाब से बाकि आप बताना कि आपको वीडियो की quality कैसी लगी next अगर हम बात करते हैं इसके processor के बारे में तो यहाँ पर आपको मिलता है Mediatek का Helio P22 का chipset जो कि दोस्तों आपको normal users के लिए काफी अच्छा रहेगा यहाँ पर gaming experience आपकी अच्छी रहेगी लेकिन जो भी PUBG खेलना चाते हैं उनको यही मैं recommend करूँगा कि medium setting का option आपको मिल रहा है मैं जानता हूँ लेकिन यहाँ low settings में अगर आप खेलोगे तभी जाकर कि आपको frame drop यह सब नहीं मिलेगा क्योंकि यह जो P20 का processor आपको मिल रहा है वो कही न कहीं एक entry level of processor है तो यहाँ पर आप बहुत जादा expectation नहीं रख सकते हैं क्योंकि already यहाँ पर आपको 4GB, 64GB का variant मिल रहा है इतने सारे अच्छे specification मिल रहे है तो gaming अगर आपको करनी है जादा level वाली तो थोड़ी सी दिक्कत वाली बात है बाकि यहाँ पर Subway server अगर आप खेलते हो या फिर Asphalt 9 अगर आप खेलना चाहते हैं तो यह सारे game आप आसानी से खेल सकते हैं और hitting issues की बात करते हैं तो यहाँ पर मुझे जादा hitting issues देखने को नहीं मिली क्योंकि मैंने इसके camera को भी test करने के समय जब park गया था तो मुझे यहाँ पर hitting issues देखने को नहीं मिली थी तो इस मामले में यहाँ पर आपको यह देखना होगा कि अगर आपको normal users करना है normal games खेलने हैं और अगर आप PUBG low settings में खेल सकते हो तो इस phone में यहाँ पर जो processor मिल रहा है यहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाता है triple SIM slot का option यानि कि दो Gio का SIM आप आसानी से लगा सकते हैं साथी साथ SD card का भी यहाँ पर slot आपको दिया गया है तो यह भी आप लगा सकते हो यहाँ पर expand कर सकते हो storage को और अगर हम बात करते हैं call recording feature की तो यहाँ पर यह चीज आपको देखने को मिल जाता है जो कि आप कर सकते है auto call recording का option नहीं है बट manually आप कर सकते हैं साथी साथ दोस्तों यहाँ पर आपको FM radio का भी support मिलता है जो कि काफी अच्छी बात है यहाँ पर आप सुन सकते है गाना यह सब और यहाँ पर दोस्तों आपको LED notification light जो मिल रहा है वो किवल आपका जब भी smartphone चार्ज में लगा रहेगा तब ही जाकर कि यह काम करेगा तो इस चीच का भी आप ध्यान ज़रूर रखेगा बात करते हैं इसके SAR value की तो यह बहुत ही कम limit में है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं limit होता है 1.6 जो कि यहाँ पर आप देख रहे हैं 1 है तो कहीं न कहीं आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली है SAR value के हिसाब से यही पर अगर हम Android version की बात करते हैं तो Android Pie out of the box आपको देखने को मिलता है साथी साथ दोस्तों जो इसका UI है वहाँ पर दोस्तों आपको stock जैसा मिलेगा experience जो कि आप यहाँ पर देख सकते है XOS पर यह आधारित है और जब मैं यह video shoot कर रहा हूं यहाँ पर 5.0.1 का support आपको मिल रहा है तो यहाँ पर फिलाल clone वाला app आपको feature नहीं मिलता है जो कि dual app आप में से काफी लोग पूछ रहे थे मुझे comment box पे तो हो सकता है इसका जब update आएगा जो कि जल्ली launch होने वाला है तो वहाँ पर यह features आपको मिल सकते हैं क्योंकि जब कॉलकाता का event हुआ था तो हमने इसके feedback पे यह चीज बोला था तो देखते हैं अगर वह implement करेंगे तो काफी useful यह भी feature हो सकता है यही पर अगर हम इसके audio की quality की बात करते हैं तो directly आप sample सुन लो साथी साथ दोस्तों यहाँ पर आपको 3.5 mm jack भी दिया गया है तो considering its price मुझे यहाँ पर audio की quality और headphone की quality काफी अच्छी लगी आपको ज़्यादा निरास होने की ज़रुरत नहीं है तो finally दोस्तों गर मैं conclusion की बात करता हूँ तो अगर आप एक ऐसे वेक्ती हो जिनको काफी बड़ा display चाहिए काफी अच्छी battery की quality चाहिए triple slot का option चाहिए और overall दोस्तों स्मार्टफोन भी look and feel wise काफी अच्छा दिखने वाला चाहिए तो यह phone को आप definitely consider कर सकते हैं तो in total दोस्तों मैंने आपके हर एक doubt को solve कर दिया है इस वीडियो के अंदर और मैंने इसके बारे में सारी जानकारी आपको बता दिया अब आप बताना कि क्या आप इस phone को खरीदना चाहोगे या फिने क्योंकि अगर आप 31 October 2019 से पहले इसे खरीदते है तो 4 GB, 64 GB का variant आपको म नहीं मिल पाया तो कोसिस करना जल्द से जल्दी से खरीद लिया जाए Flipkart का direct buying link में नीचे description box में आपको दे दूँगा आप उसका इस्तेमाल कर सकते है तो चलो यार इस वीडियो में फिलाल के लिए इतना ही देखने के बहुत बहुत धन्यवाल वीडियो पसंद आया होग बल नोटिए वीडियो में परस्कायलियो अ더 यूल्य वाचीC आप रची में तो वहे पनीma बैल प्रोटक।